हाय बच्चों, how are you, कैसे हो आप? स्वागत है अपनी इस चैनल Accounting Guruji में। बहुत सारे स्टूडेंट्स के काफ़ी समय से कमेंट आ रहे थे कि सर आपने काफ़ी चीज़ें बताई है, हमें टैली करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, accountant कैसे बनना चाहिए। लेकिन आप सबको पता होगा कि accountant बनने के लिए सबसे अहम चीज़ होती है बेसिक accounting, यानी कि आपको बेसिक से लेकर एडवांस तक अगर सीखना है वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, तो उसका क्या तरीका हो सकता है। आज की डेट में मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक अच्छा accountant वही होता है जिसका बेसिक स्ट्रॉन्ग होता है। अदरवाइज़ आप हो सकता है आपने accounting का कोई कोर्स भी कर लिया हो कहीं से या करने वाले हो, आपने टैली भी सीख ली है जिसे हम कंप्यूटर accounting कहते हैं, बीजी आपने सीख लिया है, जीएसटी भी आपने यूट्यूब यूट्यूब से सीख लिया है कहीं, और आप किसी accountant के अंडर में काम करने लगे हो, accountant भी बन चुके हो, लेकिन फिर भी आपको प्रॉब्लम आ सकती है अगर आपका बेसिक स्ट्रॉन्ग नहीं है। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे अपना बेसिक से एडवांस लेवल तक फ्री ऑफ कॉस्ट आप जा सकते हो। आप अगर इलेवेंथ में हो, 12th में हो, बीकॉम में हो, कोई भी accountant अगर आपको बनना है, this video will help you to be a good accountant in future. So पूरी वीडियो को लास्ट तक देखना। पहले बात करेंगे हम क्या-क्या चीज़ें चाहिए बेसिक accounting सीखने के लिए। बेसिक accounting होती है, देखो भले ही आप लोग चाहे कंप्यूटर accounting करने लगे हो, टैली में, बीजी में और भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर आते हैं, लेकिन जब तक आप मैनुअल accounting नहीं करोगे तब तक आप एक अच्छा accountant नहीं बन सकते। आज की डेट में बच्चे सोचते हैं जर्नल एंट्री सीख ली और मैं accountant बन गया। जर्नल एंट्री सीखने के बाद Accountancy का केवल बीस परसेंट आता है, अस्सी परसेंट अभी बकाया है। समझ रहे हो मेरी बात? आप काम स्टार्ट तो कर सकते हो लेकिन उसे कंप्लीट नहीं कर सकते विदाउट लर्निंग। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो आज मैं आपको वो सब चीज़ें बताने वाला हूँ। और उससे पहले मैं अपने बारे में बताऊँ तो मेरा नाम है Gaurav Bhardwaj. That time I was in a eleventh class. मैंने इलेवेंथ की छुट्टियों में जो समर वेकेशंस होती हैं उनमें टैली कोर्स सीख लिया था। क्यों? क्योंकि मेरा जो बेसिक था वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग था, क्योंकि मुझे टीचर काफ़ी अच्छे मिले थे जो मैं पढ़ाते थे। बेसिक काफ़ी मजबूत था। 12th में मेरे अच्छे मार्क्स आए तो 12th के बाद मैंने Accountancy का ही काम किया, एज ए जूनियर ज्वाइन किया। कहीं पर मुझे, अ, काम नहीं करने देते थे, बैंक में भेज देते थे, पेमेंट लिया हो ये कर लो, थोड़ी बहुत एक्सेल का काम दे दिया, कभी कह दिया कि चलो फाइल उठा लो, ये कर दो, बिल बिलिंग कर दो, बिल काट दो। लेकिन मैं कभी हार नहीं मानी, मैं सीखता रहा। और वहाँ से मैंने जब किसी accountant के अंडर में काम किया तो वहाँ से मुझे पता लगा कि अलग-अलग फर्म में क्या-क्या Accountancy होती है। जैसे एक है आयरन की कंपनी या एक दुकान या कोई, आ, कोई प्राइवेट लिमिटेड, कुछ भी मान लो, जिनके यहाँ लोहे का सामान बिकता है, एग्रीकल्चर गुड्स। एक है कपड़े का व्यापारी जिसके यहाँ गारमेंट्स है, साड़ीज़ हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं। एक है ग्रोसरी वाला, एक है बर्तन, और एक है कोई इंडस्ट्री जहाँ पर कुछ मैन्युफैक्चरिंग होती है। क्या सबके यहाँ सेम ट्रांजेक्शन्स होंगी? नहीं। क्या सबके यहाँ इन्वेंट्री जिसे हम स्टॉक कहते हैं, क्या एक सेम होगा? नहीं। कहीं पे कागज़ होगा इन्वेंट्री, कहीं पे आयरन होगा इन्वेंट्री, कहीं पे क्लोथ्स होगा इन्वेंट्री, कहीं पे आपका ग्रोसरी के प्रोडक्ट होंगे इन्वेंट्री। ऐसे में कोई होता है इन टन्स, कोई होता है इन केजी, कोई होता है इन एम एल, कोई होता है इन बॉक्सेस। तो सबको कैसे हैंडल करना है वो सब चीज़ें आपको प्रैक्टिस से ही सीखने को मिलेगी। तो आइए जानते हैं, चैनल पर बने रहना। उसके बाद मैंने छः से सात साल accounting की है, एक साथ मैंने तीन तीन फर्म में accounting की है। उसके बाद मेरी एज ए accountant एक सीनियर सेकेंडरी स्कूल में जॉब लगी थी, वहाँ पे मैंने दो तीन तीन साल की, वहाँ पे मैंने बीएड कंप्लीट किया क्योंकि मुझे अकाउंट्स में शुरू से ही लगाव था, तो मैं टीचिंग में आया और मैंने सात साल as a senior secondary school में एज ए लेक्चरर जॉब की। ट्यूशन्स काफ़ी पढ़ाए, बच्चों को टैली भी सिखाई, accounting भी समझाया। बहुत सारे बच्चे जो अकाउंट्स में अच्छे थे उन्हें आगे बढ़ने के लिए भी कहा कि भाई तुम accounting में जा सकते हो। तो अगर आपका भी मन है कि हाँ सर मुझे accountant बनना है, तो स्किप मत करना वीडियो को, ठीक है। और कोशिश करूँगा सब चीज़ें बताने की, अगर कुछ रह जाए तो यार माफ़ कर देना, आगे कभी आपको बता दूंगा। सबसे पहली चीज़ है कि क्या क्या चीज़ें हमें चाहिए। देखो accountant जैसे होता है ना कि Accountancy अगर आप कर रहे हो तो उसके भी चार पिलर होते हैं, जैसे हर बिल्डिंग के चार पिलर, जिनमें से पहला पिलर होता है आपका रूल्स का, दूसरा पिलर होता है जर्नल एंट्रीज का, तीसरा पिलर होता है एडजस्टमेंट का, और फोर्थ जो पिलर होता है वो होता है कि गवर्नमेंट जो है कौन कौन से रूल्स नए लेके आ रही है उनको याद रखना और समझना। तो रूल्स वगैरह तो आप पढ़ ही लोगे। जर्नल एंट्री सबसे पहली चीज़ है जो आपकी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। अब जर्नल एंट्री के लिए क्या करें, कहाँ से करें, सब बताऊंगा, टेंशन मत लो। जर्नल एंट्री आपकी स्ट्रॉन्ग हो, इन्वेंट्रीज नॉलेज आपको, इन्वेंट्री मैंने भी बताया कि किस तरह के व्यापारी है, किस तरह का बिजनेस है, उस बिजनेस में किस तरह की ट्रांजैक्शंस है, आयरन की है, कैश में पेपर की है, ग्रोसरी की है, ये इनपुट आउटपुट मैन्युफैक्चरिंग क्या है, ऑयल का काम है, क्या काम है, वो आपको देखना होगा। और हर जगह पर आपको नई नई इन्वेंट्रीज मिलेंगी, तो उसकी भी प्रैक्टिस आपकी होनी चाहिए। फिनेंशियल स्टेटमेंट जो एंड ऑफ द ईयर बनता है, अगर accountant को वही नहीं आता तो वो accountant किस बात का, जिसमें पी एंड एल बनता है, बैलेंस शीट बनती है, ठीक है ना। उसमें फिर जब ये बनता है तो वो एक परफेक्ट हो, ताकि जब सीए के पास जाए तो उसे भी लगे कि accountant अच्छा है। अदरवाइज़ जब सीए के पास जाता है एक बार वेरिफिकेशन के लिए, वो समझ जाते हैं कि accountant कैसा है, वो बता देते हैं आपकी कंपनी को, मालिक को कि भाई ढंग का accountant नहीं है, इसे निकालो, समझ रहे हो। तो आपका जो कहीं ना कहीं वो आपका जो एक इवैल्यूएशन है वो वहाँ पर होता है। एडजस्टमेंट्स की फिनेंशियल स्टेटमेंट में एडजस्टमेंट जो होती है एंड ऑफ द ईयर, जैसे डेप्रिसिएशन की एडजस्टमेंट होगी, इंटरेस्ट हो गया कैपिटल पे, ड्राइंग पे, उसके अलावा कुछ ऐसी एडजस्टमेंट जो एंड ऑफ द ईयर हमें पता लगी कि साल के बीच में होनी चाहिए थी, हमें नहीं पता थी, तो वो भी है ना। बैंक रिकॉन्सिलेशन ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप सबको पता होगा कि बैंक में इतनी जिन्हें नहीं पता बैंक रिकॉन्सिलेशन क्या है तो मैं इन ब्रीफ बता देता हूँ, इन ब्रीफ ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से। बैंक में बहुत बार हम ट्रांजेक्शन करते हैं, उसकी एंट्री यहाँ भी करते हैं, बैंक में भी करते हैं। मान लीजिए महीना ख़त्म हो गया, तीस तारीख है आज महीने की लास्ट डेट, आपने किसी को चेक काट कर दिया, पेमेंट कर दी, है ना, और आपने पेड लिख दिया, लेकिन बैंक से वो पेमेंट नहीं गई, बैंक से जाएगी अगले महीने, तो जो बैलेंस है आपका और बैंक का वो मैच नहीं करेगा। इसलिए हमें ये भी सीखना ज़रूरी है। जीएसटी की नॉलेज होना ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है भाई। और जीएसटी की नॉलेज में क्या क्या है, खाली ये नहीं कि जीएसटी कितने टाइप का होता है, कितनी परसेंटेज है, गवर्नमेंट के रूल्स क्या क्या है, जो बिल होता है वो कैसे काम करता है, उसके अलावा जो रिटर्न्स जाती हैं वो कब कब कितनी जाती है, कौन से अधिकारी के अंडर में जाएगी, वो सारा आपको देखना होता है, है ना। वेबसाइट्स वगैरह चलाना, उनके चेक करना, अपडेट्स वगैरह, एवरीथिंग। कंप्यूटर accounting जिसमें आप टैली वगैरह सीख सकते हो, एक्सेल आपको आना चाहिए जिसमें आप टेबुलेशन कर सको, क्योंकि जो बैलेंस शीट्स वगैरह बनती है वो हम क्या करते हैं अपने टैली सॉफ्टवेयर से एक्सेल में एक्सपोर्ट कर लेते हैं, फिर वहाँ पे जो हमें एडजस्टमेंट करनी होती है अपने हिसाब से कर देते हैं, फिर सीए उसको वेरीफाई करता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब ये चीज़ आपको चाहिए एक अच्छा accountant नहीं, बेसिक accountant बनने के लिए। अच्छा accountant तो प्रैक्टिस के साथ बनोगे, लेकिन accountant बनोगे इन सब चीज़ के साथ। अब ये सब चीज़ें सीखे कहाँ से? क्या किसी, देखो आज की डेट में आपको चीज़ बताना चाहता हूँ, आप अगर ये सोच रहे हो कि किसी कोर्स को कर लेते हैं जो Accountancy का कराते हैं, वो केवल ऊपर ऊपर से आपको कराएंगे। मैं देखता हूँ जितने भी लोग कोर्स कराने वाले हैं Accountancy के, कि हम accounting बना देते हैं, ये कर देते हैं, कुछ नहीं है। हमारे शहर में भी कई सारे हैं, वो क्या करते हैं, आप गए, आपको एक लिस्ट दे देंगे, जा बेटा जर्नल एंट्री करो, तो पता लगा दस दिन जर्नल एंट्री में ही निकल रहे, और कोई बेसिक मतलब फंडा नहीं है उनका। उन्होंने अपने सारे नोट्स बना रखे हैं, वो दे देते हैं और होगी लो accountant बन गया आप। तो काम ऐसा करो जो परफेक्टनेस भी आए उसके अंदर, अदरवाइज करने का कोई फ़ायदा नहीं है। सो आइए बात करते हैं अब कि ये सीखेंगे कहाँ से। जैसे कि मैं आपसे वीडियो में मैंने थंबनेल में लिखा है कि भाई फ्री में आप सीख सकते हो, तो फ्री में बताऊंगा और वो चीज़ बता रहा हूँ जो मैंने किया है, जो मैंने सीखी थी। और मैं अपने आप को इतनी कहता कि मैं बहुत बड़ा accountant रहा, ये रहा, लेकिन हाँ मेरा बेसिक काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा और उसके लिए मैं थैंकफुल हूँ अपने टीचर को जिन्होंने मुझे गाइड किया था। एंड आप लोग थैंकफुल हो कहीं ना कहीं Accounting guruji के लिए, तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखें, समझें। सबसे पहला है कि इलेवेंथ में और बीकॉम फर्स्ट ईयर में जो accounting की बुक होती है, इलेवेंथ में आपको होता है बेसिक accounting होती है जिसमें जर्नल वंडल जो मैंने चीज़ें बताई सब होती हैं उसमें, ठीक है। और बीकॉम फर्स्ट ईयर में जो accounting होती है उसमें भी काफ़ी सारे, जैसे डिपार्टमेंटल स्टोर है उसकी accounting कैसे होती है, कोई पार्टनरशिप फर्म है उसकी accounting कैसे होती है, कोई रॉयल्टी का काम है उसकी accounting कैसे होती है, बड़ी कंपनी है उसमें accounting कैसे होती है, सब चीज़ें आपका बीकॉम फर्स्ट ईयर की अकाउंट्स में मिल जाएगी, जिसे हम फिनेंशियल accounting कहते हैं और इलेवेंथ में हम अकाउंट्स कहते हैं, ठीक है। अब आप ये कहोगे सर क्या इसे पढ़ने से, हमने तो पढ़ रखा है जब तो हम यहाँ बीकॉम में आ चुके हैं, वहाँ पे आपने पढ़ा था पास होने के लिए, मार्क्स लाने के लिए, हो सकता है आपने रट्टा भी करा हो, बट अब आप पढ़ोगे लर्निंग के लिए, सीखने के लिए। अगर उसी समय ये बात समझ में आ जाती तो आपकी accounting बेसिक अच्छी हो जाती। समझ रहे हो? मैंने उस चीज़ को समझ लिया था क्योंकि मुझे accountant होना था, मेरी घर की स्थिति सही नहीं थी, फिनेंशियल कंडीशन मुझे पता था कि मुझे accountant का ही काम करना है आगे जाकर, या मुझे टीचर बनना है। तो मैं इलेवेंथ में जब पढ़ता था तो उसी हिसाब से ही पढ़ता था कि मुझे मज़ा आता था पढ़ने में, समझने में मज़ा आता। तो वो चीज़ अगर आपकी है तो बढ़िया है। अब आप कहोगे सर क्या इलेवेंथ और बीकॉम का अकाउंट्स पढ़ने से हम मास्टर हो जाएंगे? नहीं, वहाँ जो पढ़ते हैं वो है book is knowledge, practical knowledge अलग है। जैसे एक एग्जांपल के लिए बताऊं कि आपने कोई गुड्स परचेज किया, परचेज टू कैश आपने एंट्री लिख दी, लेकिन ऐसी एंट्री होती कहाँ है बिजनेस में? सबसे पहले तो परचेज की जगह पर परचेज के भी टाइप होते हैं कि इंटर स्टेट हुआ, एक स्टेट से हुआ, स्टेट के बाहर से हुआ, कौन से जीएसटी वाला हुआ, उसके लिए उस हिसाब से। दूसरा उसके अंदर इन्वेंट्री कि क्या क्या चीज़ सेल करी, दस तरह की आइटम सेल करी तो उनकी पूरी लिस्ट बनती है इन्वेंट्री में। फिर कैश तो आता ही नहीं है, क्या होगा, बिलिंग कहाँ से करी, बैंक से होगी या किसी पार्टी का नाम आएगा, है ना। तो ये सब चीज़ें होती हैं। तो उसके लिए समझो कि हम जो पढ़ते हैं purchase to cash, expense to cash, भैया ये सब प्रैक्टिकल में नहीं होता, प्रैक्टिकल में बहुत डिफरेंस है। तो ये सब करने के बाद आपको ज़रूरी है कि जो ट्रांजैक्शंस किसी बिजनेस में होती है, किसी फर्म में होती है, वो कहाँ से लेकर आए। तो उसके लिए भाई सबसे पहला तरीका है, यूट्यूब पर बहुत सारे चैनल्स हैं, आप बिजनेस फिनेंशियल ट्रांजैक्शन या बिजनेस प्रोफेशनल जर्नल एंट्री ऐसे करके सर्च करोगे तो काफ़ी सारे चैनल्स अपनी लिस्ट बनाते हैं। वो वो लोग हैं जो खुद accountant रह चुके हैं मेरी तरह, तो उन्हें नॉलेज है तो उसकी लिस्ट बना के या उस पर वीडियोज डाल देते हैं। आप उन एंट्रियों से प्रैक्टिस कर सकते हो प्रोफेशनल जर्नल एंट्री कैसे बनाएं, ठीक है। नंबर दो, अगर वहाँ से काम चल जाए, यूट्यूब चैनल से आप थोड़ी बहुत सीख पाओगे, ज़्यादा नहीं। आपको किसी सीनियर accountant के पास जाना होगा, उसके हाथ पैर पकड़ने होंगे, जोड़ने होंगे, भाई कैसे भी करके सीखना है ना हमें। एक ऐसा accountant जिसका तो खुद का ऑफिस हो या फिर कहीं पे वो अकाउंट्स करने जाता हो, तो उसको बोलो यार मुझे अपने साथ लगा लो, जो कुछ देना ना देना मुझे सीखना है, आपके लिए मैं दो चार काम एक्स्ट्रा कर दूंगा। ये सब कहोगे कोई तो मान ही जाएगा। अब कुछ लोग ये कहेंगे कमेंट में कि सर हमारे पास तो कोई accountant है ही नहीं, आप ही बता दो। तो हर शहर में मिल जाते हैं यार, आप थोड़ी बहुत जानकारी निकालोगे हो जाएगा। उसके अलावा प्रैक्टिस कर सकते हो आप किसी टैक्स लॉयर या सीए के पास। याद रखना ज़्यादा टाइम नहीं करना और बहुत कम टाइम भी नहीं, मिनिमम सिक्स मंथ से लेके वन और वन ईयर तक आप कर सकते हो किसी सीए के पास या टैक्स के लॉयर के पास प्रैक्टिस। प्रैक्टिस का मतलब ये नहीं है कि वो आपसे वो नहीं सिखाएंगे कुछ भी, वो आपसे कहेंगे बैंक चले जाओ, क्लाइंट को हैंडल कर लो, एक्सेल में शीट बना लो, ये फाइल बना लो, ये सब कहेंगे। लेकिन आपको फिर भी देखते रहना है कि बिजनेसेस की फाइल आएंगी आपके पास, पार्टीज़ की, उनमें क्या क्या ट्रांजेक्शन है, पिछले साल accounting कैसी हुई हुई है, कैसे कर रहा है आपका सीनियर काम, तो वहाँ से आप सीखोगे।
और ये सब सीखने के साथ आपके बाद बात आएगी कि आपने टैली सीख ली, बेसिक आपको आ गया, जर्नल एंट्री आपने देख ली, जीएसटी आपने, अब जीएसटी में बता रहा था आपको नॉलेज कहाँ से होगी, तो जीएसटी की नॉलेज भी आप जो है यूट्यूब से ले सकते हो, बहुत सारे चैनल्स हैं जो गाइड करते हैं जीएसटी को लेकर। और जब आप प्रैक्टिस करोगे ना किसी टैक्स लॉयर के पास, तो काफ़ी हद तक जीएसटी के बारे में आपको वहाँ पता लग जाएगा। फिर आप किसी फर्म में एज ए जूनियर Accountant जा सकते हो। कहीं पर भी जॉब के लिए जाओगे तो अपने आप को सीनियर Accountant मत बताना, नहीं तो प्रेशर बहुत आ जाता है। यूँ बताना कि हाँ सर मैं फ्रेशर हूँ, ये कह के जाना, तो आपको एज ए फ्रेशर ट्रीट करेंगे। और ये भी नहीं कहना कि मैं जीरो हूँ, ये कहना कि हाँ मैंने साल दो साल काम किया हुआ है। तो आपको क्या करेंगे, ऐसी फर्म में आप जाओ जहाँ पर ऑलरेडी एक Accountant है, आप सेकेंडरी Accountant हो, तो आप उसके साथ रह के उनके गुण लोगे, सीखोगे। मैंने यही किया था मोस्टली और मुझे काफ़ी अच्छा लगा था। कोई कोई सिखाता नहीं है, लेकिन अगर आपके कॉन्टैक्ट्स अच्छे हो जाएंगे तो बहुत सारी चीज़ें वो आपको बताते रहेंगे, जिससे आपकी जो है लर्निंग बढ़ेगी। तो वहाँ से जब आप Accountant बनने लग जाओगे, साल में दो साल में आपको जब पूरे दो फिनेंशियल ईयर आपके बीत गए तो आपको सारी ट्रांजैक्शन, सर्कमस्टांसेस सब पता लग जाएंगे। फिर आप कहीं भी जा सकते हो कि मैं Accountant हूँ। बाकी आपकी प्रैक्टिस पर है, पैसे आपको उस हिसाब से मिलेंगे। पार्ट टाइम काम करोगे तो पार्ट टाइम के पैसे आप ले सकते हो, अगर आपको छोटी छोटी फर्म्स मिल जाए। अगर बड़ी फर्म में काम करोगे तो आपको फुल डे के लिए रखें। This is a final result जो आपके लिए Accountant बनने का है। मैंने अपना बेस्ट दिया, मुझे लगा कुछ लोगों को अच्छा लगेगा, कुछ को नहीं, बट आपका क्या कहना है इस बारे में? Keep commenting, comment box open है।